इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा friends कि आप वेट्टर में अपने अप प्ले हो जाने वाले वीडियो को अपने आप प्ले होने से कैसे रोक सकते हैं तो अगर आप यह जानना चाहते हैं तो इसके लिए आप इस वीडियो को शुरू से last तक जरूर देखेगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों उसके लिए आपको चले जाना है अपने Twitter एप्लिकेशन में उसके बाद फ्रेंट्स यहाँ पर आप देख सकते हैं यह वीडियो अपने आप यहाँ पर प्ले हो गया है तो फ्रेंट्स हम यह चाहते हैं कि हम इसे बंद कर दें यानि कि यह अपने आप प्ले ना हो तो फ्रेंट्स वीडियो को अपने आप प्ले होने से रोगने के लिए फ्रेंट्स आपको यहाँ उपर साइट कोने में इस थ्री लाइन के आइकन पर क्लिक करना है उसके बाद friends आपको यहां setting and privacy का option मिलेगा तो आपको इस पर click करना है उसके बाद friends आपको यहां option मिल जाएगा data usage का तो friends आपको इस पर click कर देना है उसके बाद friends आपको यहां option मिल जाएगा data saver का तो friends आपको यहां इस box में इस पर click करके इसमें tick mark लगा देना है तो friends आप जैसे ही इसमें टिक मार्क लगा देंगे उसके बाद friends आपका Twitter वीडियो अपने आप play होना बंद हो जाएगा जैसे कि friends आप देखिए ये वीडियो जो है अपने आप play होना बंद हो चुका है तो फ्रेंट्स इस तरीके से आपो ट्विटर वीडियो को अपने आप पले होने से रोग सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक करिये अपने फ्रेंट्स के पास सैर करिये और अगर आप मेरी चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जूरूँ